तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि हमारे पास जो एपीआईज हैं, उनको हम CYPRESS में किस तरह केटर कर सकते हैं। तो इसके लिए हमारे पास दो कॉन्सेप्ट यूज होते हैं, cy.request और cy.intercept। अब इनमें डिफरेंस क्या है? तो डिफरेंस के लिए हमारे पास लेफ्ट साइड पे मैंने रिक्वेस्ट को हाईलाइट किया हुआ है और राइट साइड पे मैंने INTERCEPT को हाईलाइट किया है। जैसा कि रिक्वेस्ट नेम से पता चल सकता है कि हम इसके थ्रू रिक्वेस्ट क्रिएट करते हैं। लेट्स से कि हमने गेट की रिक्वेस्ट करनी है, पोस्ट की करनी है, पुट की या डिलीट की करनी है, तो हम रिक्वेस्ट बना सकते हैं। ये हमारे पास चार मेथड्स हैं। तो हम क्या करेंगे कि अगर लेट्स से कि हमने किसी जगह से डेटा लेके आना है या हमने फॉर्म सबमिट करवाना है तो हम cy.request को यूज करेंगे। और अगर लेट्स से कि हमने इन रिक्वेस्ट को लिसन करना है, लाइक कि इनका जो रिस्पॉन्स आएगा हमें सिर्फ वो चाहिए, तो हम क्या करेंगे, INTERCEPT को यूज करेंगे। INTERCEPT में आपने याद रखना है कि हम रिक्वेस्ट क्रिएट नहीं कर रहे, हमारी जो रिक्वेस्ट है हम उनको लिसन करवा रहे हैं। लेट्स से कि हमारा एक फंक्शन है वो चल रहा है और हमें पता है कि इसमें ये वाली एपीआई यूज होती है, तो हम INTERCEPT के थ्रू वो एंड पॉइंट प्रोवाइड करेंगे। देन हम कहेंगे कि जैसे ही वो हिट हो उसका रिस्पॉन्स आप अपने पास सेव कर लो। तो INTERCEPT क्या कहता है कि वो रिस्पॉन्स अपने पास सेव करवा लेगा। रिक्वेस्ट में हम क्या करेंगे कि हम खुद से रिक्वेस्ट क्रिएट करेंगे। ये एक बेसिक डिफरेंस है जो आपको पता होना चाहिए रिक्वेस्ट और INTERCEPT में। CYPRESS पे एंड टू एंड टेस्टिंग करने के लिए आपको INTERCEPT की जरूरत पड़ेगी। समटाइम रिक्वेस्ट की भी जरूरत पड़ेगी, लेकिन मोस्टली INTERCEPT की जरूरत पड़ेगी। INTERCEPT में क्या करेंगे कि आप फ्रंट एंड को बैक एंड के साथ कंपेयर करवाएंगे, जिसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि फ्रंट एंड पे आपका डाटा शो हो रहा है, लेकिन अब आपको पता है कि ये बैक एंड पे भी स्टोर हो रहा है, तो आप क्या करेंगे, INTERCEPT के थ्रू वो एपीआई अपने पास लिसन करवाएंगे, आपके पास जो भी डेटा आएगा आप उसको कंपेयर करवा लेंगे फ्रंट एंड वैल्यूज के साथ। तो ये आपका कंप्लीट सिनेरियो बनेगा। विदाउट एपीआई आप कभी भी end to end testing achieve नहीं कर सकते, तो आपको एपीआई पे कमांड होनी चाहिए। तो फर्दर हम एक्सप्लोर करेंगे रिक्वेस्ट को, देन हम एक्सप्लोर करेंगे INTERCEPT को कि हम इनको कैसे यूज कर सकते हैं।